नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल किचन टू किचन में। आज हम बनाएँगे मटर के छोले। ये छोले खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं मटर के छोले बनाने। मटर के छोले बनाने के लिए मैंने लिया है 200 ग्राम मटर, जिसे रात भर के लिए फूलने के लिए रख दिया था। आप इसे आठ घंटे भी रख सकते हैं फूलने के लिए और फूल के ये अपने साइज़ से डबल हो जाता है। टोमेटो लिया है थ्री, उसे चॉप कर लिया है, इसका हम पेस्ट बनाएँगे। हल्दी पाउडर हाफ़ टी स्पून लिया है, कोरिएंडर पाउडर वन टीस्पून लिया है, बेकिंग सोडा वन पिंच लिया है, red chilli powder one and half teaspoon लिया है, अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून लिया है, तेल थ्री टेबल स्पून लिया है, तेज पत्ता दो लिया है, लवंग दो, इलायची दो लिया है, दालचीनी एक इंच टुकड़ा ले लिया है दालचीनी का, दो लाल मिर्च लिया है, दो हरा मिर्च लिया है, जिसे बीच से मैंने कट कर लिया है, प्याज दो लिया है जिसे बारीक चॉप कर लिया है, फ्रेश धनिया पत्ता लिया है जिसे बारीक कट कर लिया है मैंने, लगभग टू टेबल स्पून है, जीरा हाफ़ टी स्पून लिया है, गरम मसाला हाफ़ टी स्पून लिया है, स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। सबसे पहले हम मटर को बॉईल कर लेंगे कुकर में। तो कुकर में मटर डाल दिया है, लगभग दो ग्लास हम पानी डाल देंगे। वन पिंच बेकिंग सोडा डालेंगे, इससे मटर बहुत अच्छे से कुक हो जाएगा और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। सारी चीज़ों को हम मिला देंगे। एक लवंग, एक इलायची डाल दूँगी, इससे मटर में इसका फ्लेवर आ जाएगा इलायची और लवंग का। मैंने कुकर का ढक्कन बंद कर दिया और मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम तीन सीटी आने तक इसे कुक करेंगे मटर को। दो सीटी मीडियम फ्लेम पे, एक सीटी हाई फ्लेम पे आने तक। तो ये तीसरा सीटी आ गया है। मैं गैस ऑफ कर देती हूँ, गैस का फ्लेम, और इसे ठंडा होने के बाद हम ढक्कन को खोलेंगे कुकर के। कुकर ठंडा हो गया है हल्का सा, तो मैं ढक्कन हटा लेती हूँ। खोल दिया है ढक्कन को। तो आप देख सकते हैं कि मटर बहुत अच्छे से कुक हो गया है। आपको मैं एक मटर मैश करके दिखाती हूँ। हमें मटर को पूरा हंड्रेड परसेंट कुक नहीं करना है, eighty two eighty five percent ही कुक करना है, क्योंकि जब हम इसे मसाले में भूनेंगे तभी भी ये कुक होने वाला है। तो मैंने इसे एटी फाइव परसेंट ही कुक किया है। अब मैं इसे छन्नी के हेल्प से सारे पानी को छान लूँगी। ये पानी हम यूज़ नहीं करेंगे छोले में। कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया था, तेल डाल दिया है कढ़ाई में। तेल गर्म हो गया है तो जीरा डाल देंगे।
लवंग, इलायची और दालचीनी डाल दिया, तेज़पत्ता डाल दिया, लाल मिर्च डाल दिया है, हरी मिर्च भी डाल देंगे और सारी चीज़ों को हम 40 से 50 सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे तेल में। हल्का सा फ्राई हो गया है, अब मैं इसमें प्याज डाल दूँगी कटा हुआ और इसे भी हल्का सा सॉफ्ट होने तक हम फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम मैंने हाई रखा है, हाई फ्लेम पे ही हम सारी चीज़ों को भूनेंगे। अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और इसे भी इसका कच्चा स्मेल जाने तक हम फ्राई करेंगे प्याज और अदरक लहसुन को। प्याज जब तक थोड़ा सा हल्का सा गुलाबी कलर का नहीं हो जाता है तो आप देख सकते हैं प्याज भुन गया है, हल्का सा ब्राउन कलर गुलाबी आ गया है, सुनहरा कलर प्याज को। हल्दी पाउडर डाल दिया, धनिया पाउडर डाल दिया है, लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो लाल मिर्च पाउडर का मात्रा बढ़ा सकते हैं। और इसे अच्छे से हम एक मिनट के लिए फ्राई होने देंगे तेल में ड्राई मसालों को। चलाते हुए हम इसे फ्राई कर लेंगे एक मिनट तक। एक मिनट हो गया है तो हम टमाटो का जो प्यूरी बनाए थे वो डाल देंगे और इसे भी हम एक मिनट तक टमाटो के प्यूरी को भी मसालों के साथ चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। एक मिनट हो गया है और मसाले बहुत अच्छे से भुन गए हैं, कलर भी चेंज हो गया है मसालों का, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें मटर डाल देंगे। मटर को मैंने अच्छे से छान लिया है, पानी उसके सारे छन्नी के हेल्प से निकल गए हैं और मटर को भी हम अच्छे से मसालों में भून लेंगे। गैस के फ्लेम को मैं मीडियम कर देती हूँ। मीडियम फ्लेम पे हम मटर को भूनेंगे मसालों के साथ। मटर को मैंने मसालों में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसे दो मिनट के लिए मसालों में अच्छे से कुक होने के लिए रख दूँगी और ढक्कन मैंने लगा दिया है। दो मिनट हो गया है, ढक्कन हटा लिया। आप देख सकते हैं कि जो ऑयल है वो सेपरेट हो गया है मसाले में से और मटर में से। और इसे हम चला लेंगे फिर से एक बार। अब मैं इसमें नमक डाल दूँगी। ध्यान रखिए कि हमने नमक पहले भी डाला है मटर को बॉईल करते समय, तो सावधानी से नमक डालें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे नमक को भी। फ्लेम को मैंने हाई कर दिया और पानी डाल देंगे हम। यहाँ पर मैं वन एंड हाफ ग्लास पानी डाल रही हूँ मटर में और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर से मैं ढक्कन लगा दूँगी। पाँच से छः मिनट के लिए इसे हम कुक करेंगे हाई फ्लेम पे, जब तक कि करी में अच्छे से उबाल नहीं आ जाता है। पाँच मिनट हो गया है, ढक्कन हटा के हम चेक कर लेते हैं।
अब मैं इसमें गरम मसाला डाल दूँगी और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर से हम इसे एक मिनट के लिए कुक होने देंगे हाई फ्लेम पे ही। एक मिनट हो गया, ढक्कन हटा लेते हैं और आप देख सकते हैं करी का जो कंसिस्टेंसी एकदम थिक हो गया है। तो ये हमारा मटर का छोला बनके बिल्कुल रेडी है। तो गैस का फ्लेम मैं ऑफ कर देती हूँ और लास्ट में जो हमने धनिया पत्ता कट करके रखा है वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे भी, धनिया पत्ता को छोले में। और अब मैं छोले को प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये छोले खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। आप इसे पराठा, नान, चपाती या आप इसे सिर्फ ऐसे ही खा सकते हैं। ऊपर से बस प्याज कट करके बारीक डाल दीजिए। मैंने इसे गार्निश करने के लिए बस ऑनियन रिंग डाले हैं साइड में और एक लेमन है उसका हाफ करके मैंने साइड में रखा है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है दिखने में, खाने में इससे भी ज़्यादा टेस्टी है। या आप इसके अंदर एक टिक्की डाल दीजिए आलू का और ऊपर से नमकीन डाल दीजिए फरसान और तब खाइए, वो भी बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो आप ये रेसिपी को ज़रूर अपने घर पे ट्राई कीजिए, बहुत आसान है बनाना और खाने में बहुत टेस्टी।
अगर आपको मेरी ये छोले की रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर अपने घर पे ट्राई कीजिए। अपना एक्सपीरियंस कमेंट्स द्वारा मेरे साथ शेयर कीजिए। आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you so much for watching my video.